एक्सिस बैंक बीसी पोर्टल में लॉगिन होने के बाद एजेंट सर्विस के ऑप्शन में जाए और अकाउंट ओपनिंग पर क्लिक करें। यहां पर दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, saving account and current account. हम यहां पर सेविंग अकाउंट ओपन कर रहे हैं। यहां सेविंग बैंक अकाउंट की बेसिक जानकारी देखने को मिलेगी। महीने का एवरेज बैलेंस जीरो रहेगा। महीने के दो लाख रुपए के पहले चार ट्रांजैक्शन फ्री रहेंगे। डेबिट कार्ड का वार्षिक चार्ज सौ रुपीस रहेगा। प्रोसेस पर क्लिक करें। यूजर डिटेल में ग्राहक का mobile number, PAN card number और उसकी वार्षिक इनकम कितनी है वो लिखे और प्रोसेस पे क्लिक करें। दिए गए मोबाइल पर ओटीपी आएगा वो लिखे और I agree पर क्लिक करें। ग्राहक का आधार कार्ड का नंबर लिखे और ग्राहक की फिंगरप्रिंट स्कैन करके सबमिट कर दे। यहां पर ग्राहक की लाइव फोटो कैप्चर करनी है तो यहां पर कैमरे से ग्राहक की लाइव फोटो कैप्चर करें। लाइव फोटो कैप्चर करने के बाद यहां पर आधार कार्ड की सारी डिटेल आ जाएगी, जिसमें फोटो, नाम, एड्रेस, बर्थ डेट सब रहेगा। ग्राहक के एड्रेस के मुताबिक नीचे नजदीकी एक्सिस बैंक ब्रांच दिखाई देगी। जिस बैंक ब्रांच में हमारा अकाउंट ओपन करना है वह सिलेक्ट करें, डिक्लेरेशन पर टिक मार्क करें और प्रोसेस पर क्लिक कर दें। यहां पर फादर, मदर की डिटेल, ग्राहक की बेसिक डिटेल, वैवाहिक स्थिति, एजुकेशन, व्यवसाय, व्यवसाय का स्रोत, कितने सालों से व्यवसाय कर रहे हैं वो सब जानकारी लिखे और प्रोसेस पर क्लिक करें। इस पेज में हमें नॉमिनी की डिटेल भरनी है। नीचे एफैटका डिक्लेरेशन में क्लिक करें और प्रोसेस पर क्लिक कर दे। आधार सीडिंग ऑप्शन में तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे। ग्राहक का कोई भी बैंक का अकाउंट एनपीसीआई के सर्वर में सीडिंग नहीं है और इस खाते में डीबीटी चालू करना चाहते हैं तो ये ऑप्शन सिलेक्ट करें। ग्राहक का कोई भी बैंक अकाउंट एनपीसीआई के सर्वर में सीडिंग है और इस खाते में डीबीटी चालू करना चाहते हैं तो यह ऑप्शन सिलेक्ट करें। ग्राहक अपना बैंक अकाउंट सीडिंग नहीं करना चाहता तो यह सिलेक्ट करे। आधार लिंक ऑप्शन में ग्राहक अपना बैंक अकाउंट में आधार लिंक करना चाहता है तो पहला ऑप्शन सिलेक्ट करे और अपने अकाउंट में आधार लिंक नहीं करना चाहता तो दूसरा ऑप्शन सिलेक्ट करे। प्रोसेस टू नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक करे। हमने जो जानकारी भरी है वो सही है तो नीचे कंसेंट बॉक्स में टिक मार्क करे और नेक्स्ट करे। अकाउंट ओपनिंग के समय पाँच सौ रुपये शुरुआत के तौर पर चाहिए तो वो सिलेक्ट रहने दे और नेक्स्ट करे। टर्म एंड कंडीशन पे क्लिक करे और ग्राहक का फिंगरप्रिंट स्कैन करे। आप देख सकते हैं ग्राहक का एक्सिस बैंक का अकाउंट सक्सेसफुल ओपन हो चुका है। एक हफ्ते में एक्सिस बैंक का एटीएम कार्ड ग्राहक के आधार कार्ड में दिए गए एड्रेस पर पहुंच जाएगा।
तो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।